सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Smart Learning India को और बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को Smart Learning India में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए फिजिक्स का 500 क्वेश्चन का सीरीज लेकर आए हैं, जो कि डेली आपको 50 क्वेश्चन मिलेंगे। और ये पार्ट टू है। पार्ट वन पहले पहले ही अपलोड कर चुके हैं, आप लोग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें। ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, आज का पहला क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है कहाँ से? तो नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर पड़ता है? किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर पड़ता है? तो रेटिना पे। किस पे पड़ता है? रेटिना पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सयांता की इकाई है। सयांता किसकी इकाई है? तो पॉइज का। किसका है? पॉइज का। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा बल है, वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? तो कौन सा है? गुरुत्वाकर्षण द्वारा। किसके द्वारा? गुरुत्वाकर्षण द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 55, पास्कल इकाई है। पास्कल किसकी इकाई है? तो दाब का। किसका है? दाब का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो न्यूटन ने। किसने किया? न्यूटन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वेक्टर मात्रा है? निम्नलिखित में से कौन वेक्टर मात्रा है? तो बल। कौन सा है? बल। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते हैं? तो कैलोरी में। किस में मापते हैं? कैलोरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59, डेनमार्क को कहा जाता है। डेनमार्क को क्या कहा जाता है? तो पवनों का देश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पवनों का देश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, मानव के वे दो महत्वपूर्ण भाग कौन है जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना अनिवार्य है? तो कौन है? हृदय तथा मस्तिष्क। कौन सा है? हृदय तथा मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में क्यों पक जाता है? तो किस कारण जल्दी पकता है? तो अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है। क्या होता है? अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62, सूर्य पर ऊर्जा, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है किस पे होता है? नाभिकीय संलयन द्वारा। किसके द्वारा? नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63, इलेक्ट्रॉन को सर्वप्रथम किसने पहचाना था? इलेक्ट्रॉन को सर्वप्रथम किसने पहचाना था या खोजा था? तो जे जे थॉम्सन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लासी पास्कल, ब्लासी पास्कल का संबंध किस मशीन से है? तो गणना करने वाली मशीन से। किससे है? गणना करने वाली मशीन से ब्लासी पास्कल का संबंध है। Next question, question number 55, Wright बंधु, राइट बंधु किसके आविष्कारक माने जाते हैं? तो राइट बंधु वायुयान के आविष्कारक माने जाते हैं। किसके? वायुयान के आविष्कारक जाने जाते हैं राइट बंधु। Next question, ball point pen, ball point pen का आविष्कारक कौन थे? तो बीरो ब्रदर्स सर्व हैं। कौन है? बीरो ब्रदर्स सर्व हैं। Next question, question number 67, प्रथम किस वैज्ञानिक ने बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है? प्रथम किस वैज्ञानिक ने बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है? तो कॉपरनिकस ने बताया था। किसने बताया था? कॉपरनिकस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, भाप के इंजन का आविष्कारक कौन थे? भाप इंजन के आविष्कारक कौन थे? तो जेम्स वाट हैं। कौन है? James Watt. Next question, question number 69, कार्य का मात्रक है। कार्य का मात्रक क्या है? तो जूल है। क्या है? जूल। नेक्स्ट, सॉरी प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो दूरी का। किसका है? दूरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 71, बल का एसआई यूनिट क्या है? बल का एसआई यूनिट क्या है? तो newton. Next question, question number 72, parsec इकाई है। पारसेक किसकी इकाई है? तो दूरी की। किसकी है? दूरी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूमेन, न्यूमेन किसका मात्रक है? तो न्यूमेन जो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। Next question, question number 74, pascal इकाई है। पास्कल किसकी इकाई है? तो दाब का। किसका है? दाब का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 75, कैंडेला मात्रक है। कैंडेला किसका मात्रक है? तो ज्योति तीव्रता का। Next question, question number 76, joule किसकी इकाई है? जूल जो है ऊर्जा की इकाई है। किसकी है? ऊर्जा का। Next question, question number 77, hertz क्या मापने की यूनिट है? हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है? तरंगों की आवृत्ति। किसकी? तरंगों की आवृत्ति। क्वेश्चन नंबर 78, विद्युत मात्रा की इकाई है। विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। Next question, question number 79, decibel किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो डेसिबल जो है वातावरण में ध्वनि को नापने के लिए, या फिर ऑप्शन में कभी ओनली ध्वनि रहेगा तो वो भी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80, यदि किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसका गतिज ऊर्जा क्या होता है? तो उसकी गतिज ऊर्जा जो होता है चार गुनी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहा जाता है? न्यूटन के पहले नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82 है, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो न्यूटन के तृतीय नियम पे। किस पे करता है? न्यूटन के तृतीय नियम पे रॉकेट का सिद्धांत कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 83, शुद्ध जल में जब डिटर्जेंट डाला जाता है तो उसका पृष्ठ तनाव में क्या परिवर्तन होता है? तो उसका पृष्ठीय तनाव घट जाता है। क्या होता है? घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84, गैसों के दाब मापन के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो मैनोमीटर। गैस के दाब को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85, अल्टीमीटर किस राशि को मापता है? अल्टीमीटर किस राशि को मापता है? तो ऊंचाइयों को। किसको मापते हैं? ऊंचाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36, हाइग्रोमीटर क्या माँगता है? हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो आपेक्षिक आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87, फैदोमीटर का उपयोग किस राशि को मापने में किया जाता है? फैदोमीटर जो है समुद्र की गहराई की मापने के उपयोग में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 है, रिएक्टर पैमाने का उपयोग किस राशि को मापने में किया जाता है? तो भूकंप की तीव्रता जो है रिएक्टर पैमाने को मापने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89 है, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, क्योंकि क्योंकि एल्कोहल का द्रव, द्रवांक निम्नतर होता है। क्या होता है? एल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90, सूर्य के ताप मापा जाता है। सूर्य का ताप किससे मापा जाता है? तो पायरोमीटर तापमापी द्वारा। किसके द्वारा? पायरोमीटर तापमापी द्वारा सूर्य का ताप मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91 है, ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप होता है। कितना होता है? माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है? माइनस दो सौ तिहत्तर degree centigrade. Next question, question number 92 है, कौन सा ताप सेंटीग्रेड और फारेनहाइट दोनों मापक्रमों में एक समान होता है? कौन होता है? माइनस चालीस डिग्री। कौन होता है? माइनस चालीस degree. Next question, question number 93 है, न्यूनतम संभव तापमान है। न्यूनतम संभव तापमान कितना है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 94, पानी का घनत्व किस तापक्रम पर अधिकतम होता है? पानी का घनत्व किस तापक्रम पर अधिकतम होता है? तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है? 4 degree centigrade. Next question, question number 95, जब बर्फ को 0 डिग्री सेंटीग्रेड से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो बल का आयतन कितना होता है? तो बल का आयतन जो होता है पहले कम होता है, उसके बाद फिर बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96 है, शीशे की छन, शीशे की छन को जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई क्या होती है? चौड़ाई अव्यवस्थित होती है। यानी शीशे के छन को जब भाप में रखते हैं तो उसकी लंबाई बढ़ जाती है और चौड़ाई जितना है उतना ही रहता है। Next question, question number 97, question number 97 है, लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाता है क्यों? लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाता है क्यों? क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। क्या होता है? लोलक की लंबाई बढ़ जाता है, जिससे कि, जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98, दो रेल पटरियों के मध्य पर एक छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? दो रेल पटरियों के मध्य पर एक छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? क्योंकि धातु गर्म करने पर फैलता है। क्यों छोड़ा जाता है? क्योंकि धातु गर्म करने पर फैलता है तथा ठंडी होने पर संकुचित हो जाता है, मतलब ठंडी होने पे सिकुड़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99 है, बोलोमीटर मापन की एक सुक्ति है, सॉरी बोलोमीटर मापन की एक युक्ति है, क्या है? उष्मी, उष्मीय विकिरण की। क्या है? उष्मीय विकिरण की। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100, शीतकाल में कपड़े हमें गर्म रखते हैं क्यों? शीतकाल में कपड़े हमें गर्म रखते हैं क्योंकि शरीर की ऊष्मा को बाहर जाने से रोकता है। क्यों गर्म रखता है? क्योंकि शीत, क्योंकि शरीर की ऊष्मा को बाहर जाने से रोकता है, इसीलिए शीतकाल में कपड़े हमें गर्म रखते हैं। क्वेश्चन फॉर यू, ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ऊनी कपड़े सूती की अपेक्षा गर्म होते हैं क्यों? ऊनी कपड़े सूती की अपेक्षा गर्म होते हैं क्यों? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you for watching.